हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम त्रिकोणमिति का एक मोस्ट important क्वेश्चन को यहाँ पे हल करेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा important साबित होगा। फ्रेंड्स, इस प्रकार के क्वेश्चन यदि आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं तो ये क्वेश्चन कम से कम चार से पाँच नंबर का क्वेश्चन आपका आता है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने ये सवाल है कि sine A equal to cos A, तो two tan square A minus two sec square A plus पाँच का मान ज्ञात करना है। अर्थात कहने का मतलब सवाल का है फ्रेंड्स कि two tan square A minus two sec square A plus पाँच का आपको मान ज्ञात करना है। तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे आप हल करेंगे। तो यहाँ पे पहले लिखेंगे हल, ठीक। देखिए जिस प्रकार बता रहे हैं उसी प्रकार क्वेश्चन को आप हल कीजिए। देखिए सिंपल तरीका से आप हल कर लेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा है sine A equal to cos A, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है कि आपको इसको हल करने से पहले एक चीज़ पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि देखिए आपको टेन ए बराबर होता है फार्मूला कि sine A upon cos A होता है, ठीक, इतना तो होता है। इसके साथ में आपको टेन का एक और फार्मूला पता होगा कि आपका क्या होता है, अनुपात के रूप में होता है कि लंब बटा के आधार होता है, इतना आपको तो पता होगा, ठीक, लंब बटा के आधार। ये चीज़ यदि आपको पता है तो इस क्वेश्चन को आप सिंपल तरीके से हल कर लेंगे, ठीक। तो चलिए यहाँ पे क्या करते हैं फ्रेंड्स कि देखिए आपको क्या करना है कि इस रूप में टेन एक रूप में बनाने के लिए क्या करेंगे, कास नीचे होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या करेंगे, कास ए को पक्षांतर करेंगे, ठीक, नीचे, यानी कि यानी कि यहाँ क्या कर सकते हैं, sine A upon cos A नीचे आएगा तो कास ए बराबर क्या हो जाएगा। अब इसके जगह पक्षांतर कर लिए तो क्या बचेगा, एक बचेगा। Sine A upon cos A को क्या लिख सकते हैं अभी बताएं फ्रेंड्स, ये फार्मूला यानी कि टेन ए लिख सकते हैं बराबर वन लिख सकते हैं, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स टेन ए का फार्मूला क्या होता है, लंब बटा के आधार, तो यहाँ डायरेक्ट आप लिख सकते हैं कि tan A equal to formula क्या होता है, लंब बटा के आधार होता है, लंब बटा के आधार लिख लीजिए। और देखिए फ्रेंड्स टेन ए का मान कितना है, एक है, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स टेन ए का मान यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं फ्रेंड्स, टेन ए का मान कितना है आपका, टेन ए का मान कितना है, एक है। तो इसको भिन्न के रूप में बनाने के लिए पता होगा आपको कि एक ले सकते हैं। यहाँ जब एक ले लिए तो आपका लंब का मान कितना आ गया, यहाँ पे लिख लीजिए, लंब का मान कितना आया फ्रेंड्स, एक आया। और आधार का मान कितना आया फ्रेंड्स, आधार का मान भी एक आया। फ्रेंड्स जब भी क्वेश्चन का आपको यहाँ पे मान ज्ञात करना होता है तो आपको तीन भुजा पति पता होना चाहिए कि लंब पता होना चाहिए, आधार पता होना चाहिए, इसके साथ में कर्ण पता होना चाहिए। यहाँ दो भुजा आपको पता है, तीसरी भुजा ज्ञात करना पड़ेगा। तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए फ्रेंड्स क्या करते हैं, पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं। तो चलिए इसको हल करते हैं, इसको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेते हैं ऊपर और यहाँ पे लिखते हैं पाइथागोरस प्रमेय, ठीक, पाइथागोरस प्रमेय से। आप सभी को पाइथागोरस प्रमेय का फार्मूला पता होगा, क्या होता है फ्रेंड्स? कर्ण का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। देखिए यहाँ पे आपको कर्ण पता करना है तो कर्ण का स्क्वायर रहने दीजिए, आधार का मान कितना है, एक आया है, एक का स्क्वायर कर लीजिए, लंब लंब का मान कितना है, एक है तो एक का स्क्वायर कर लीजिए। जब इसको स्क्वायर करेंगे फ्रेंड्स तो एक का स्क्वायर एक होता है, एक का स्क्वायर एक होता है, ठीक। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये तो कर्ण स्क्वायर हो गया, तो कर्ण का स्क्वायर बराबर एक एक कितना होता है, दो होता है। यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करते हैं फ्रेंड्स, दोनों पक्षों का रूट लेते हैं, तो दोनों पक्षों का रूट ले लीजिए। देखिए कर्ण आपका बाहर आ जाएगा, लेकिन कड़ी दो आपका इसी प्रकार रहेगा, यानी कि कर्ण का मान कितना आ गया, कड़ी में दो। यहाँ पे आप लिख लीजिए कर्ण, कर्ण बराबर आ गया और कड़ी में दो। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तीन भुजा पता हो गया, तो यहाँ पे देखिए, चलिए आप सवाल आप देखिए, यहाँ पे टेन स्क्वायर ए की आवश्यकता है, तो टेन स्क्वायर ए का मान आ गया एक, ये तो आपको पता हो गया, यहाँ से निकालने की आवश्यकता नहीं है, टेन ए पता हो गया। यहाँ पे सेक स्क्वायर है तो सेक स्क्वायर निकालना, अरे सेक ए मान निकालना पड़ेगा, तो यहाँ पे लिखिए सेक ए, सेक ए। अब सेक ए का मान मतलब फार्मूला क्या होता है, तो आपको पता होगा कि कर्ण अपान आधार। अब यहाँ पे कर्ण का मान कितना है फ्रेंड्स, देखिए कर्ण का मान है कड़ी में दो, तो यहाँ पे कड़ी दो लिखेंगे, अपान आधार कितना है, एक है तो एक लिखेंगे। अर्थात कहने का मतलब सेक ए का मान कितना आ गया, कड़ी में दो। अब इसी सभी जो यहाँ पे सेक ए का मान पता हुआ और टेन ए का मान जो पता है यहाँ पे, इसका क्या करेंगे, इसी में मान रख के हल करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स इसको हल करते हैं। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे मान रख के हल करते हैं। देखिए टू टेन स्क्वायर यानी कि लिखेंगे टू टेन ए का मान कितना है, एक, यानी कि एक का स्क्वायर करेंगे, माइनस टू सेक ए का मान कितना है, कड़ी में दो, और इस पे स्क्वायर है तो इस पे स्क्वायर कर लेंगे, प्लस पाँच है तो प्लस पाँच कर लेंगे। इसी को हल कीजिए। देखिए यहाँ पे लिखेंगे दो गुणे एक का स्क्वायर एक होगा, माइनस दो गुणे कड़ी दो का स्क्वायर कितना होगा, तो फ्रेंड्स आप बताएँ कड़ी दो का स्क्वायर दो होता है, प्लस पाँच। देखिए दो का एक में करेंगे दो होगा, माइनस दो दुना के चार प्लस पाँच। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब इसको देखिए पाँच में दो जोड़ेंगे, इसलिए कि धन धन आपस में जोड़ता है, तो पाँच और दो कितना हो जाएगा, सात माइनस चार। अब सात में से चार घटाएं कितना आ जाएगा फ्रेंड्स, अब जब सात में से चार घटाएंगे तीन आएगा, और यही फ्रेंड्स जो तीन आ रहा है यही आपको क्या आ जाएगा, two tan square A minus two sec square A plus पाँच का क्या आ जाएगा, मान आएगा। तो यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए important है, इस क्वेश्चन को आप दो या तीन बार ज़रूर लगाइएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।